अब हम सारणिक के अनुप्रयोग में देखेंगे कि त्रिभुज का क्षेत्रफल सारणिक का उपयोग करके कैसे ज्ञात किया जाता है, और फिर सारणिक का उपयोग करके हम देखेंगे कि तीन बिंदुओं यदि समरेख होती है तो वो किन शर्तों का पालन करती है, जिसे हम सारणिक के रूप में प्रदर्शित कर पाएंगे। सारणिकों के अनुप्रयोग, एप्लीकेशन ऑफ DETERMINANTS। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना। तो पूर्व में हम लोगों ने पिछले कक्षा में जो सूत्र पढ़ा था कि one by two x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two, ये आपने पढ़ा हुआ था। ये मूलतः सारणिक से बनता है, आगे हम इसको देखेंगे। यदि किसी त्रिभुज के शीर्ष x one y one, x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लिखते हैं डेल्टा बराबर one by two x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one plus x three into y one minus y two. सारणी के रूप में यदि इसे हम लिखें तो हम लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल डेल्टा बराबर वन बाई टू, तृतीय कोटि का सारणिक होगा, सारणिक के अवयव इस प्रकार है x one, x two, x three, y one, y two, y three और वन वन वन। तो इसके हम रो और कॉलम में परिवर्तन कर सकते हैं। तो इसको लिखा जा सकता है वन बाई टू DETERMINANTS या सारणिक x one y one one, x two y two one और x three y three one. तो इससे उपप्रमेय भी बनाया जा सकता है कि यदि तीन बिंदु A x one y one, B x two y two तथा C x three y three समरेख हैं तो डेल्टा या त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल शून्य होगा। तो वन बाई टू फिर DETERMINANTS या सारणिक x one y one one, x two y two one और x three y three one, ये इक्वल टू जीरो होगा। तो वन बाई टू को हम पक्षांतर कर देंगे तो आपको मिल जाएगा DETERMINANTS x one y one one, x two y two one और x three y three one equal to zero, जो कि अभिष्ट शर्त है कि बिंदु ए बी तथा सी समरेख हैं। आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न। सारणिक की सहायता से उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिनके कोणीय बिंदुओं के निर्देशांक ऋण दो चार, दो ऋण छः और पाँच चार है। तो आपको यह ज्ञात है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल सारणिक के रूप में यदि हम लिखें तो हम लिखते हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो और सारणिक यहाँ पर आता है x one y one one, x two y two one और x three y three one, जहाँ पर एक्स वन वाई वन पहले बिंदु का निर्देशांक, एक्स टू वाई टू दूसरे और एक्स थ्री वाई थ्री तीसरे बिंदु का निर्देशांक है। तो इस सूत्र में हम वह मान रख देते हैं। एक्स वन दिया गया था ऋण दो चार, तो ये ऋण दो चार और ये एक। दूसरा बिंदु दिया गया था दो ऋण छः और ये एक और पाँच चार और एक। अब इसको आपको सरल करना है, जिस प्रकार हम सारणिक को सरल करते हैं। संक्रिया का भी उपयोग कर सकते हैं या फिर सीधे भी सरल कर सकते हैं। तो यदि मैं सीधा इसको सरल करूं तो ये वन बाई टू फिर माइनस टू इसके साथ इसका गुणा होगा तो ये जाएगा ऋण छः ऋण चार, फिर ऋण चार, दो और एक का गुणा करेंगे मिल जाएगा दो और ऋण एक और पाँच का पाँच, फिर धन एक, इसका गुणा चार और दो आठ और ऋण और ऋण धन हो जाएगा छः पंचे तीस। आगे आप इसे सरल कीजिए, वन बाई टू छः और चार दस हो जाएगा, दस और दो का गुणा बीस और ये धन चिन्ह के साथ आएगा। ऋण पाँच, दो ऋण पाँच करेंगे मिल जाएगा ऋण तीन और ऋण तीन और ऋण चार का गुणा करेंगे मिल जाएगा धन बारह और तीस और आठ को जोड़ेंगे मिल जाएगा अड़तीस, अड़तीस और बारह पचास और दो सत्तर, तो ये एक बटे दो गुणित सत्तर, तो इसको इसके बाद आपको मिल गया पैंतीस। और यदि इसकी इकाई नहीं दी है तो आप वर्ग इकाई ऐसा लिख सकते हैं। तो इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है हमें पैंतीस वर्ग इकाई ज्ञात हुआ। तो सारणिक के अनुप्रयोग में दूसरा हम प्रश्न इस प्रकार देखते हैं कि जहां पर हमें यह कहा गया है कि तीन बिंदुओं जो है वह समरेख है, सिद्ध कीजिए। प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए बिंदु दो तीन पाँच सात और आठ ग्यारह समरेख है। आपको पता है कि यदि तीन बिंदुओं से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य हो तो तीनों बिंदुएं समरेख होती है। तो इसका मतलब ये कि हम लिखेंगे बिंदुएं समरेख हो तो ये जो सारणिक है x one y one one, x two y two one और x three y three one, इसका मान शून्य प्राप्त होता है। तो सारणिक को हम पहले हल करते हैं, सारणिक बना लेते हैं। ये है दो तीन एक, पाँच सात एक और आठ ग्यारह एक। इस सारणिक को सरल कीजिए, दो और इसका उपसारणिक सरल करेंगे, सात और एक का गुणा सात, ऋण एक और ग्यारह का गुणा ग्यारह, फिर ऋण तीन, पाँच और एक का गुणा पाँच, एक और आठ का गुणा आठ, धन एक, पाँच और ग्यारह का गुणा पचपन और आठ और सात का गुणा छप्पन। आगे सरल कीजिए, दो सात और ऋण ग्यारह करेंगे तो ऋण चार मिल जाएगा, ऋण तीन, और यहाँ से पाँच ऋण आठ करेंगे मिल जाएगा ऋण तीन, और यहाँ से आपको मिल जाएगा ऋण एक। तो चार और दो का गुणा करेंगे, यहाँ पर ये ऋण चिन्ह के साथ है ऋण आठ, और तीन और तीन का गुणा करेंगे धन नौ, ऋण तीन ऋण तीन और ऋण एक, ऋण आठ ऋण एक ऋण नौ और नौ ऋण नौ बराबर शून्य। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि अतः दिए गए बिंदु, अतः बिंदुएं दो तीन पाँच सात तथा आठ ग्यारह समरेख है। यही हमें सिद्ध करना था। अगला प्रश्न दिया गया है कि त्रिभुज जिसके शीर्ष ऋण दो चार तीन ऋण एक और एक ए है तथा जिसका क्षेत्रफल दस वर्ग इकाई है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दे दिया गया है त्रिभुज का क्षेत्रफल और हमें त्रिभुज के शीर्ष के निर्देशांक दिए गए हैं। तो आपको जैसा कि पता है कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है यह होता है एक बटे दो और सारणिक x one y one one, x two y two one और x three y three one. इसका मान हमें दस दे दिया गया है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो x one y one one, x two y two one और x three y three one, ये आपको पता है। और प्रश्न में हमें दिया गया है बिंदु का निर्देशांक। यदि हम इसको ए मान ले ऋण दो चार, तो ये एक्स वन है, ये वाई वन है। बी हम मान ले तीन ऋण एक, ये एक्स टू, ये वाई टू और सी एक ए, ये एक्स थ्री, ये वाई थ्री। और त्रिभुज का क्षेत्रफल दस वर्ग इकाई यह दिया गया है। तो यहाँ पर मान रख देते हैं एक्स वन ऋण दो चार एक, तीन ऋण एक एक, एक ए और एक बराबर दस। आगे सरल करते हैं, ऋण दो और इसका उपसारणिक ऋण एक और एक, ऋण एक और एक का गुणा एक, फिर ऋण चिन्ह के साथ में ये ए, फिर ऋण चार, तीन और एक का गुणा तीन, फिर एक और एक का गुणा एक, फिर धन एक, ये एक और इसका उपसारणिक तीन ए और ऋण और ऋण धन हो जाएगा धन एक बराबर दस। आगे सरल करते हैं, तो ये मिल जाएगा दो धन दो ए, तीन में एक घटाएंगे मिल जाएगा दो और चार का गुणा करेंगे मिल जाएगा ऋण आठ। और आगे सरल करेंगे तो ये तीन ए धन एक बराबर दस, तीन और दो जोड़ देंगे मिल जाएगा पाँच और आठ ऋण आठ है और धन दो करेंगे मिल जाएगा ऋण छः और धन एक मिल जाएगा ऋण पाँच बराबर दस। आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा पाँच ए बराबर पंद्रह, दस और पाँच जुड़ जाएगा और इस तरीके से ए बराबर पंद्रह बटे पाँच, तो आपको मिल रहा है ए बराबर तीन और यही वह मान है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि सारणिकों का प्रयोग करके तीन एक और नौ तीन को मिलाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो रेखा का समीकरण जो है यह दो चरों वाले रैखिक समीकरण होता है और यहाँ पर हमें दो बिंदु का निर्देशांक दिया हुआ है। हमें सूत्र का उपयोग नहीं करना है बल्कि सारणिक का उपयोग करना है। तो इसके लिए हम एक अगला बिंदु मान करके चलेंगे। तो पहला जो दो बिंदु दिया गया है कि माना ए तीन एक, बी नौ तीन तथा सी एक्स वाई है तथा यह समरेख है। तो इसका मतलब ये कि तीनों बिंदुओं से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे x one y one one, x two y two one, x three y three one बराबर ज़ीरो। अब इसका हम प्रसार कर देते हैं। तो थ्री प्रथम पंक्ति के सापेक्ष हम प्रसार कर रहे हैं, तो थ्री इंटू थ्री ऋण वाई फिर माइनस वन और इसका गुणा इसका गुणा इसके साथ हो जाएगा नौ और ये ऋण एक्स धन एक और नौ वाई ऋण तीन एक्स बराबर शून्य। आगे सरल करते हैं, तीन तिया नौ और ये तीन वाई ऋण नौ धन एक्स धन नौ वाई ऋण तीन एक्स बराबर शून्य। पहले एक्स वाले पद देखते हैं, ये तीन एक्स ऋण में है और ये धन में है, तो आपको मिल जाएगा ऋण दो एक्स। ये आपका नौ वाई धनात्मक है और तीन वाई ऋणात्मक है, तो धन छः वाई, ये धन नौ और ऋण नौ ये दोनों कैंसिल, तो बराबर शून्य। या फिर आप लिख सकते हैं दो एक्स ऋण छः वाई बराबर शून्य। यह वह रेखा का समीकरण है। यदि और सरल किया जाए तो यहाँ से आप दो उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं, तो दो गुना एक्स ऋण तीन वाई बराबर शून्य। अब अचर राशि तो अचर है, इसका इसका मान शून्य नहीं हो सकता, तो हमें जो मिल जाएगा रेखा का समीकरण ये है x minus three y equal to zero, और यही वह रेखा का समीकरण है जो कि दो दिए गए बिंदु तीन एक तथा नौ तीन से होकर के जाता है।
प्रश्न दिया गया है कि यदि a equal to one plus two plus four up to n पदों तक, इसी प्रकार b का मान है एक धन तीन धन नौ, यह भी n पदों तक, और c का मान है एक धन पाँच धन पच्चीस n पदों तक। तो सिद्ध कीजिए कि <clears throat> तृतीय कोटि का सारणिक जिसके अवयव हैं a दो बी चार सी, दो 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 और दो का घात n, तीन का घात n और पाँच का घात n बराबर शून्य। तो पहले हम a, b और c का मान ज्ञात कर लेते हैं, उसे सरल कर लेते हैं। दिया है a का मान है एक धन दो धन चार, ये n पदों तक। देखिए कि ये a जो है यह गुणोत्तर श्रेणी है जिसका प्रथम पद एक है, पदानुपात r जो है यह दो है। तो गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल आपको पता है कि S n equal to A R का power n minus one upon R minus one when r is greater than one, यह जब होता है तब इस सूत्र का उपयोग करते हैं। तो यहाँ से आपको a का मान मिल जाएगा, ये इन पदों का योगफल है और इन पदों का योगफल a का मतलब है एक, r का मतलब है दो का घात n ऋण एक बटे दो ऋण एक, सरल करेंगे तो मिल जाएगा दो का घात n ऋण एक, यह गुणोत्तर श्रेणी है। इसी प्रकार b का मान है एक धन तीन धन नौ, ये भी n पदों तक, तो ये भी गुणोत्तर श्रेणी है जिसका प्रथम पद एक है और सार्वंतर या सारानुपात तीन है। तो a r का power n minus one upon r minus one, solve करेंगे तो मिल जाएगा थ्री का power n minus one upon two. और c का मान है one plus five plus twenty five, ये भी n पदों तक, ये भी एक गुणोत्तर श्रेणी है जिसका प्रथम पद एक है, सारानुपात पाँच है, इसके n पदों का योगफल हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये मिल गया पाँच का घात n ऋण एक बटे चार। और हमें सारणिक का मान ज्ञात करने के लिए कहा गया है, वो दिया गया है a दो बी चार सी दो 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 और दो का घात n, तीन का घात n और पाँच का घात n। आइए सरल करते हैं। A का मान हमें मिल चुका है, ये है दो का घात n ऋण एक, b का मान दो गुना, तो ये दो के साथ में तीन का घात n ऋण एक बटे दो और चार गुना c, तो ये चार और c का मान पाँच का घात n ऋण एक बटे चार, ये दो दो और दो, दो का घात n और ये तीन का घात n और ये पाँच का घात n। इसे यदि सरल करें तो यहाँ से दो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से चार कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली आपको मिल रहा है दो का घात n और देखिए ये दूसरे पंक्ति में दो जो है यह उभयनिष्ठ है, तो हम इसे दो यदि कॉमन लें तो यहाँ पर एक और ये दो का घात एन, इसी प्रकार ये तीन का घात एन ऋण एक और ये एक और ये तीन का घात एन और ये पाँच का घात एन ऋण एक और ये एक और ये पाँच का घात एन। अब यदि R one becomes R one plus R two कर दिया जाए, यहाँ पर ये माइनस वन है, R one becomes R one plus R two कर दिया जाए तो आपको मिल जाएगा दो, दो का घात एन एक और दो का घात एन, फिर इसी तरीके से तीन का घात एन एक, तीन का घात एन और ये पाँच का घात एन एक और ये पाँच का घात एन। ये पहली पंक्ति और तीसरी पंक्ति समान है, तो इस तरीके से दो गुना शून्य, क्योंकि आपको पता है कि आर वन व आर थ्री सर्वसम है और आपने यह पढ़ा है कि सारणिक के किसी भी दो पंक्ति या दो स्तंभ सर्वसम होते हैं तो सारणिक का मान शून्य होता है, और यही हमें सिद्ध करना था। इस प्रकार, इस प्रकार यह सिद्ध हुआ।